Hi guys welcome back to NB Learning हम कर रहे हैं इस्माइल आबाद की बुक एस I system और पेज है आज हमारे पास 261 पेज है हमारे पास और सवाल है कि दर्ज ज़ैल डाटा से दो बॉयलर की एफिशिएंसी का मुवाज़ना करें, यानी कि दो बॉयलर का डाटा दिया हुआ है और उनकी एफिशिएंसी हमने कंपेयर करनी है। बॉयलर वन के स्टीम का प्रेशर चौदह बार है, स्टीम की क्वांटिटी दस किलोग्राम है, ड्राइनेस फ्रैक्शन ज़ीरो पॉइंट नाइन है, फ़ीड वाटर का टेम्परेचर ट्वेंटी सेवन है, क्लोरीफिक वैल्यू चौंतीस हज़ार और बॉयलर टू का प्रेशर चौदह बार, स्टीम की क्वांटिटी चौदह किलोग्राम, सुपर हीटेड स्टीम का 240 डिग्री टेम्परेचर और फीड वाटर 27 है और ऑयल की calorific value <clears throat> ten forty six multiply by यानी कि फोर्टी सिक्स थाउजेंड तकरीबन क्लोरीफिक वैल्यू दी है दूसरे बॉयलर की। बॉयलर वन की अब हम क्या करते हैं, एफिशिएंसी जो है कंपेयर कर लेते हैं, लेकिन बॉयलर वन की एफिशिएंसी निकालने के लिए हम चौदह बार प्रेशर पर क्या करेंगे, सेंसिबल हीट और लेटेंट हीट ले लेंगे सेंजल की बुक में ए फाइव टेबल से। 830 आपकी सेंसिबल हीट आ जाएगी और एक हज़ार नौ सौ अठवंजा जो है फिफ्टी एट आपकी लेटेंट हीट आ जाएगी। तो <clears throat> efficiency मालूम करने के लिए आपको टोटल हीट निकालनी पड़ती है। टोटल हीट निकालने का फार्मूला होता है sensible heat into dryness multiply by latent heat minus जो है एंथैल्पी ऑफ वाटर होती है। तो आप इन इस फार्मूले में जो आपके सामने आपको नज़र आ रहा है डाटा से उठा के वैल्यूज़ पुट करें तो आपके पास जो टोटल हीट आ जाएगी दो हज़ार two thousand four hundred seventy nine point two आ जाएगी। अब बॉयलर एफिशिएंसी मालूम करनी है तो बॉयलर एफिशिएंसी का फार्मूला भी आपके सामने लिखा हुआ है। स्टीम की टोटल हीट जो है वो जो आपने निकाली है two thousand four seventy nine, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे स्टीम के वज़न से, लेकिन स्टीम का वज़न आपने बॉयलर नंबर वन वाला लेना है क्योंकि हम एफिशिएंसी बॉयलर नंबर वन की निकाल रहे हैं, और डिवाइड कर देंगे क्लोरीफिक वैल्यू पे, तो seventy two point nine percent जो है बॉयलर वन की एफिशिएंसी है। अब बॉयलर टू पे आ जाएंगे, same as it is boiler two के साथ करेंगे। बॉयलर टू क्योंकि सुपर हीटेड स्टीम पैदा कर रहा है तो इसकी टोटल हीट जो है हम स्टीम टेबल से डायरेक्टली देख सकते हैं। टोटल हीट जब हम देखेंगे चौदह बार पे ए सिक्स टेबल से तो आपके पास दो हज़ार नौ सौ तीन किलो जूल फ़ी किलोग्राम आ जाएगी। अब बॉयलर एफिशिएंसी वाले फार्मूले में इसको आप पुट कर दें, स्टीम का वज़न चौदह है, स्टीम की टोटल हीट दो हज़ार नौ सौ तीन है और इसमें से आप माइनस कर देंगे एंथैल्पी। एंथैल्पी का फार्मूला होता है फीड वाटर का temperature multiply by four point one eight, इसको आप डिवाइड कर देंगे क्लोरीफिक वैल्यू के साथ, तो आपका जो आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा eighty four point nine one percent. तो हम क्या कहेंगे कि बॉयलर नंबर दो की एफिशिएंसी बॉयलर नंबर वन से ज़्यादा है, इसलिए बॉयलर नंबर दो ज़्यादा एफिशिएंट है। इंतहाई आसान सवाल, बहुत आसान सवाल। सिर्फ़ और सिर्फ इन सवालों में मैं बार बार कहता हूँ आपको स्टीम टेबल देखना आना चाहिए। फार्मूले वही हैं, टोटल उनतालीस सवाल हैं, उनतालीस या चालीस, हर सवाल में वही फार्मूला है। जस्ट आप बार बार इसमें स्टीम टेबल की प्रैक्टिस आपको आनी चाहिए। बाकी थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फ़र्क है, बाकी तमाम वही मेथड है। इंतहाई आसान चैप्टर है। तो इंशाल्लाह मिलेंगे किसी नए चैप्टर के साथ।